स्वागत है आपका इस बुलेटिन में। मैं हूं आपके साथ अवंतिका श्रीवास्तव। रुख करेंगे तमाम बड़ी खबरों का और सबसे पहले रुख करेंगे इंदौर की ओर। एक बड़ी जानकारी सामने आ रही है, बीजेपी नेता और कार्यकर्ताओं के बीच विवाद की स्थिति देखने को मिल रही है। BJYM के शहर अध्यक्ष से विवाद हुआ है। शुभेंद्र गौड़ के पिता पर गलत टिप्पणी का मामला, जिसे लेकर कार्यकर्ता अब लगातार आक्रोश जाहिर कर रहे हैं। कार्यकर्ताओं पर शहर अध्यक्ष की पिटाई का भी आरोप है। बीजेपी कार्यालय पर तमाम कार्यकर्ता जुटे हुए हैं। तस्वीरें आप देखिए, इंदौर की तस्वीरें। महज एक टिप्पणी से शुरू हुआ ये पूरा विवाद जो मारपीट तक जा पहुंचा। शहर अध्यक्ष को लेकर ये पूरा विवाद शुरू हुआ था। शुभेंद्र गौड़ के पिता पर गलत टिप्पणी की गई थी। ये सी सी टी वी फुटेज आपको दिखा रहे हैं उस दौरान के जब मारपीट की जा रही थी, BJYM के कार्यकर्ता और नेता आपस में भिड़ गए। पिटाई का आरोप लगाया जा रहा है। शहर अध्यक्ष को बुरी तरह से मारा गया है, BJYM के कार्यकर्ताओं की तरफ से कहा गया है। बीजेपी नेता और कार्यकर्ताओं के बीच जमकर झड़प हुई। BJYM के शहर अध्यक्ष से विवाद की जानकारी सामने आ रही है। शुभेंद्र गौड़ के पिता पर गलत टिप्पणी की गई थी और उसके बाद कार्यकर्ता भड़के। सहयोगी विकास से हम ज्यादा जानकारी लेंगे। विकास, क्या रहा पूरा विवाद?
जी बिल्कुल अवंतिका, इंदौर के भंवरकुआं थाना क्षेत्र का मामला है, जहां पर दोपहर के वक्त ढाबे पर दो पक्षों का जमकर विवाद हुआ। इसमें दो पक्ष जो थे वो एक ही पार्टी के थे, जो चाल चरित्र चेहरे और अनुशासन की बात करती है। भारतीय जनता युवा मोर्चा के जो नगर अध्यक्ष, शहर अध्यक्ष हैं सौगात मिश्रा, उनकी पिटाई हुई है और इस पिटाई करने का जो आरोप है वो जो पदाधिकारी हैं शुभेंद्र गौड़ उनके समर्थकों पर है। जानकारी एक पारिवारिक सदस्य की मौत के बाद आपत्तिजनक टिप्पणी जो है वो सौगात मिश्रा के द्वारा कार्यकर्ताओं के समक्ष की गई थी। इसी बात को लेकर नाराजगी थी और उसी का जो विवाद था वो चला आ रहा था। और आज जानकारी है कि प्रदेश अध्यक्ष युवा मोर्चा के जो थे वो भी घटना के वक्त मौजूद थे और उन्हीं के सामने ये पूरा हंगामा हुआ, मारपीट हुई। मारपीट सी सी टी वी फुटेज है वो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। हालांकि इसके बाद अलग अलग तरह की प्रतिक्रिया देखने को मिल रही है। मीडिया के सामने जरूर दोनों ही पक्षों ने अपना पक्ष नहीं रखा, बल्कि संगठन के समक्ष शिकायत करने की बात की जा रही है और ये दोनों ही जो पदाधिकारी हैं वो एक दूसरे को निलंबित करने करने की मांग कर रहे हैं और संगठन के ऊपर पूरा मामला अब सौंप दिया गया है। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष तक मामला पहुंच चुका है। साथ ही साथ में नगर अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टी के जो गौरव रणदिवे है उनके सामने शिकायत दोनों पक्षों की तरफ से की गई है। दोनों ही जो पक्ष है उनके समर्थक जो है वो अब भारतीय जनता पार्टी कार्यालय पहुंचे हुए हैं और अब कार्रवाई की मांग पर डटे हुए हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात अवंतिका यही है कि जो पार्टी चाल चरित्र चेहरे की बात करती है, अनुशासन की बात करती है, उन्हीं के पदाधिकारियों की इस तरह की मारपीट जो है वो कई सवालिया निशान खड़े करती है कि आखिर क्या इस कार्यकर्ताओं के साथ साथ आम जनता के बीच जाने वाला है।
बिल्कुल विकास, और अक्सर जब इस तरह के विवाद हम बीजेपी में देखते हैं तो कहीं ना कहीं संगठन स्तर पर कार्रवाई की बहुत जल्दी कोशिश होती है। वी डी शर्मा के भी निर्देश है कि विधानसभा चुनाव इसी साल, और इसी के साथ ये भी निर्देश कि समन्वय के साथ काम करना है, लेकिन इससे इतर कुछ तस्वीरें इंदौर से इस बार। विकास।
वाकई में ये जो तस्वीरें हैं ये बेहद संगठन के लिए और बीजेपी के लिए उस, उस वक्त जब कुछ समय बाद चुनाव हो, जब यहाँ पर एकजुटता दिखाने का समय होता है और वहां पर एकजुटता ना दिखाते हुए आपस में ही न सिर्फ कार्यकर्ता बल्कि पदाधिकारियों के बीच मारपीट होती है और मारपीट का वीडियो भी अब सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। इसको जो कांग्रेस है वो भी अब जमकर इस मुद्दे को भुना रही है कि जो पार्टी चाल चरित्र चेहरे की बात करती है और अनुशासन की बात करती है, उन्हीं में आपस में सिर्फ फुटअव्वल हो रही है।
जी
मारपीट इस कदर की हुई, सी सी टी वी में स्पष्ट दिखाई दे रहा है कि न सिर्फ कार्यकर्ता एक दूसरे को धक्का मुक्की कर रहे हैं बल्कि वहां पर रखे हुए गमले और अन्य कुआं स्थित एक ढाबे पर पूरा विवाद।
हम्म चलिए अब देखना होगा विकास के संगठन स्तर पर इसे लेकर क्या कुछ फैसला लिया जाता है। बहुत शुक्रिया आपको जानकारी के लिए। Umariya की चर्चा करेंगे जहां एक ट्रक जलकर खाक हो चुका है। नेशनल हाईवे पर ट्रक में अचानक से भीषण आग लगी। नरवाई की चिंगारी से ट्रक में आग लगी थी और उसके बाद धीरे धीरे पूरी ट्रक को अपनी चपेट में ले लिया। एक वाहन चालक ने ट्रक ड्राइवर को फौरन इसकी जानकारी दी। ड्राइवर ने ट्रक को सड़क के नीचे उतारा। ट्रक ड्राइवर को कोई नुकसान नहीं पहुंचा है। राहत भरी बात यही कि जनहानि नहीं हुई है। कबाड़ सहित ट्रक पूरा जलकर राख हो चुका है। तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर और ड्राइवर की भी सूझबूझ आप देखिए, जैसे उसे जानकारी लगी कि ट्रक में आग लग गई है, फौरन सड़क से नीचे उतारा इस ट्रक को। ट्रक ड्राइवर पूरी तरह से सुरक्षित है, किसी तरह की जनहानि नहीं। तो आग की भीषण तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर। वाहन चालक ने जैसे ही ट्रक ड्राइवर को इस बारे में जानकारी दी कि ट्रक में आग लगी है, फौरन इस व्यक्ति ने सूझबूझ दिखाते हुए इस ट्रक को सड़क से अलग किया। सी, सीधी ये बताया जा रहा है कि नरवाई में आग लगी थी और सीधा ट्रक को अपनी चपेट में ले लिया इस आग ने। पूरा ट्रक जलकर राख हो गया। बताया जा रहा है कि कबाड़ इस ट्रक में लदा हुआ था और इतनी भीषण आग थी कि बचने का मौका शायद नहीं मिलता अगर ट्रक ड्राइवर इस ट्रक से कूदता नहीं तो। हालांकि उसकी सूझबूझ यही कि उसने रोड से इस ट्रक को अलग खड़ा कर दिया, जिससे आवाजाही अन्य वाहनों की बाधित नहीं हुई और ना ही किसी को नुकसान पहुंचा है। ये तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर। ट्रक ड्राइवर भी पूरी तरह से सुरक्षित है। कबाड़ सहित ट्रक पूरा जलकर नष्ट हो गया है। नरवाई की चिंगारी से ट्रक में आग भड़की, प्राथमिक तौर पर यही जानकारी निकलकर सामने आ रही है। मुरैना की चर्चा करेंगे जहां कोचिंग पढ़ने के लिए गई तीन नाबालिग छात्राओं के अपहरण का मामला सामने आया। शिकायत मिलने के बाद पुलिस में हड़कंप की स्थिति है। पुलिस ने अज्ञात आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया है, तलाश शुरू कर दी गई है। मामला सबलगढ़ थाना क्षेत्र का है। तीन सगी बहनें शाम तक घर नहीं लौटी। परिजनों ने कोचिंग से लेकर अपने रिश्तेदारों में भी तलाश की। अंत में मामले की शिकायत सबलगढ़ थाने में दर्ज करवाई है। पुलिस ने दो संदेहों को भी हिरासत में फिलहाल लिया है, उनसे भी पूछताछ की जा रही है।
और इस बीच भोपाल से अगली बड़ी जानकारी, बढ़ती हुई गर्मी को देखते हुए कलेक्टर की तरफ से एक बड़ा आदेश सामने आया। उन्नीस जून से पहले कोई भी स्कूल नहीं खुलेगा, चाहे सरकारी हो या प्राइवेट हो। तो कलेक्टर आशीष सिंह की तरफ से निर्देश जारी हो चुके हैं। गर्मी की छुट्टी के बाद स्कूल खुलने के संबंध में आदेश जारी किए गए हैं। जिला शिक्षा अधिकारी को आदेश जारी किया जा चुका है। उन्नीस जून तक राहत रहेगी। बच्चों को इस बढ़ती गर्मी में स्कूल जाने से राहत मिल सकती है, यानी कि उन्नीस जून तक किसी भी सरकारी और प्राइवेट स्कूल को खुलने पर प्रतिबंधित रखा गया है। तो बढ़ती गर्मी के बीच बच्चों को परेशानियों का सामना ना करना पड़े, इसी की वजह से कलेक्टर की तरफ से आदेश जारी हो चुके हैं। उन्नीस जून तक राहत रहेगी, उसके बाद स्कूल खुल सकते हैं। और अब खबर रतलाम से है, जहां ग्रामीण बीजेपी विधायक की ओर से आयोजित बिरसा मुंडा क्रिकेट टूर्नामेंट में बवाल हो गया। अंपायर के एक फैसले के बाद क्रिकेट का मैदान जंग के मैदान में तब्दील हो गया। दोनों टीमों के दर्शक मैदान में घुस आए, स्टंप और बैट लेकर आपस में भिड़ गए। हंगामे में दो ग्रामीण चोटिल हुए हैं। हंगामे को बढ़ता देख आयोजकों ने बीच बचाव कर मामले को शांत भी करवाया, लेकिन माहौल इतना ज्यादा खराब हो गया था कि मैच करवाना संभव नहीं था। और ऐसे में आयोजकों ने धराड़ और बिलपाक दोनों टीमों को आधी आधी राशि बांटकर फाइनल मैच का समापन करवा दिया। और अब बात करेंगे कोरबा की, जहां न्यूज़ एटीन की खबर का बड़ा असर हुआ है। शिक्षक से रिश्वत लेने का मामला सामने आया था और ये वीडियो भी लगातार वायरल हो रहा था। वायरल वीडियो पर जैसे ही न्यूज़ एटीन ने खबर दिखाई, बी ई ओ ऑफिस से क्लर्क को निलंबित कर दिया गया। फौरन कार्रवाई जिला शिक्षा अधिकारी की तरफ से की गई। दो सदस्यीय जांच दल की रिपोर्ट के बाद इस कार्रवाई को अंजाम दिया गया। जांच में क्लर्क हरिशरण यादव दोषी पाए गए। वीडियो में यह भी कहते नजर आ रहे थे कि इसका एक हिस्सा बी ई ओ साहब को भेजना होता है और फौरन इन पर कार्रवाई हुई, क्लर्क निलंबित हो चुके हैं। बीजापुर की अब चर्चा करेंगे, जहां पर विस्फोटक पाया गया है। नक्सलियों के मंसूबों पर एक बार फिर से सुरक्षा बलों ने पानी फेर दिया। सर्चिंग के दौरान सुरक्षा बलों को आई ई डी मिला है। आवापल्ली बासागुड़ा मार्ग पर आई ई डी पाया गया और जवानों को निशाना बनाने के लिए यहां पर आई ई डी प्लांट किया गया था। मौके पर ही जवानों ने आई ई डी को डिफ्यूज कर दिया। तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर। सुकमा से अगली बड़ी खबर, जहां इनामी नक्सल दंपति का सरेंडर देखने को मिल रहा है, यानी कि छह लाख के इनामी नक्सल दंपति ने आत्मसमर्पण कर दिया है। नक्सलियों की टेक्निकल टीम में ये दोनों दंप, ये दंपति काम कर रहा था और उसके बाद जैसे ही सुरक्षा बलों को इस बारे में जानकारी लगी, लगातार जिस तरह से अपील चली आ रही है और फौरन इसी अपील का असर देखिए आप, मुख्य धारा से लगातार जुड़ रहे हैं नक्सली। सरकार की पुनर्वास नीति का लाभ इन्हें दिया जाएगा।
इधर अंबिकापुर की चर्चा करेंगे, जहां महिला ने जमकर हंगामा मचाया। महिला मरीज ने हंगामा किया है मेडिकल कॉलेज अस्पताल में। घायल महिला को इलाज के लिए भर्ती करवाया गया था। महिला ने अस्पताल स्टाफ पर पत्थर से हमला कर दिया। बार बार एम्बुलेंस के नीचे महिला छिप रही थी। प्राथमिक तौर पर यह कहा जा सकता है कि हो सकता है कि मानसिक स्थिति इस महिला की ठीक ना हो। हालांकि अभी तक जो तथ्य सामने आए उसमें इस बारे में बिल्कुल भी जिक्र नहीं है, लेकिन ये तस्वीरों को आप देखिए किस तरह से पत्थर से हमला करने के लिए महिला स्टाफ के पीछे दौड़ रही थी और इसके बाद अचानक से एम्बुलेंस के नीचे छिप जा रही थी। अंबिकापुर की तस्वीरें, हालांकि स्टाफ ने काबू में करने की कोशिश बहुत की, लेकिन काफी देर तक हंगामा चला है। तस्वीरें आप देख रहे हैं, महिला मरीज ने जमकर हंगामा किया है। मेडिकल कॉलेज अस्पताल का ये पूरा मामला। हालांकि बाद में इस महिला को शांत करवाया जा सका, लेकिन उससे पहले किस तरह से हंगामे की ये तस्वीरें सामने आई हैं ये आपकी टीवी स्क्रीन पर हम आपको दिखा रहे हैं। पत्थर से हमला करने की भी कोशिश मेडिकल स्टाफ पर, लेकिन फौरन यहाँ पर महिला सहयोगी पहुंची और काबू में लिया गया। इधर गृह मंत्री अमित शाह ने नांदेड़ में राहुल गांधी पर जमकर हमला बोला है। जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जहां जाते हैं वहां मोदी मोदी के नारे लगते हैं। एक तरफ पीएम मोदी को दुनिया में सम्मान मिल रहा है और दूसरी तरफ कांग्रेस के शहजादे राहुल गांधी विदेश जाकर देश का अपमान करते हैं। राहुल बाबा यहां नहीं बोलते, विदेश में बोलते हैं, क्योंकि उनको सुनने वाले यहां कम हो गए हैं।
नरेंद्र मोदी जी ने देश की संस्कृति और देश के इतिहास का सम्मान करने का काम किया। नरेंद्र मोदी जी ने दुनिया में देश को गौरव दिलाने का काम किया है। आज देश भर में मोदी जी जहां जाते हैं वहां मोदी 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 के नारे लगते हैं। और मित्रों, मैं आपको बताता हूं, ये मोदी मोदी के नारे युवाओं नरेंद्र मोदी जी का सम्मान नहीं है। ये मोदी मोदी के नारे मेरी नांदेड़ और महाराष्ट्र की जनता का सम्मान है, क्योंकि देश के प्रधानमंत्री। एक और मोदी जी को दुनिया में सम्मान मिल रहा है और दूसरी ओर कांग्रेस के शाहजादे राहुल बाबा विदेश जाकर देश का अपमान करने का काम करते हैं। अरे राहुल बाबा, विदेश में जाकर देश की राजनीति की बात, विरोध की बात नहीं करते। ये सालों से परिपाटी है। आपको मालूम न हो तो तनिक सीनियर कांग्रेसियों को पूछ लीजिए। और राहुल बाबा यहां नहीं बोलते, विदेश जाकर बोलते हैं, क्योंकि देश में उनको सुनने वाले बहुत कम बच गए हैं, इसलिए वो विदेश जाकर बोलते हैं।
और इस बीच रायपुर से अगली बड़ी खबर, जहां बीजेपी प्रदेश प्रभारी ओम माथुर पहुंच चुके हैं राजधानी में। बीजेपी प्रदेश प्रभारी ओम माथुर छत्तीसगढ़ दौरे पर ग्यारह से पंद्रह जून तक छत्तीसगढ़ का दौरा करेंगे। प्रदेश के अलग अलग लोकसभा क्षेत्रों में पहुंचेंगे। महासमुंद, राजनांदगांव, कांकेर और दुर्ग में लोकसभा क्षेत्रों में पहुंचकर जनसभाओं को सभी संबोधित करेंगे। तो बीजेपी प्रदेश प्रभारी ओम माथुर राजधानी रायपुर में मौजूद हैं। ग्यारह से लेकर पंद्रह जून तक आम सभाएं संबोधित करेंगे जिनमें।
भारतीय जनता पार्टी सरकार को नौ वर्ष पूरे हुए हैं। अभी पूरे देश भर में हम पूरा महीना नौ वर्ष बेमिसाल इस रूप में मना रहे हैं। मेरा ये प्रवास सिद्ध रूप से नौ वर्ष बेमिसाल के रूप में है।
तो देखिए ओम माथुर जो कि अब ये लगातार कह रहे हैं कि मोदी सरकार के नौ साल पूरे हो चुके हैं, ये उपलब्धियां हम जनता तक पहुंचाने वाले हैं और इसी सिलसिले में कार्यक्रम बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। छत्तीसगढ़ में चुनाव भी इसी साल ग्यारह से पंद्रह जून तक लगातार आम सभाएं अलग अलग लोकसभा क्षेत्रों में। सही युगल ज्यादा जानकारी देंगे। युगल, क्या कुछ होने जा रहा है इस कार्यक्रम के तहत, विस्तार से जानना चाहेंगे।
जी देखिए, ओम माथुर लगातार छत्तीसगढ़ के दौरे पे हैं और छत्तीसगढ़ में विधानसभा का चुनाव है, बड़ा लक्ष्य है बीजेपी को जीत दिलाना, उसके तहत ये लगातार हैं वो दौरा कर रहे हैं। ग्यारह जून से पंद्रह जून तक अलग अलग लोकसभा क्षेत्रों का ये दौरा करेंगे। इसके अलावा महासमुंद, राजनांदगांव, कांकेर, दुर्ग और लोकसभा है, यहाँ पर भी जाएंगे और सभाएं करेंगे। सबसे अलग बात यही है कि अब बीजेपी आम मतदाताओं को रिझाने का जो प्रयास है वो लगातार कर रहे हैं। बूथ स्तर से लेकर के लोकसभा, विधानसभा स्तर तक जो जवाबदारी सौंपी गई है उनका जो फीडबैक भी लिया जा रहा है, साथ ही साथ उन्हें जो जवाबदारी सौंपी गई है उस संबंध में उन, उनसे जानकारियां ली जा रही है।
हम्म
बीजेपी के कार्यकर्ता हैं, पदाधिकारी हैं और सबको सेक्टर वाइज, क्लस्टर वाइज जो दायित्व सौंपा गया है उनकी समीक्षा भी की जा रही है।
हम्म
तो बड़ा लक्ष्य है बीजेपी के सामने कि आने वाले चुनाव में जीत दर्ज है और वो सत्ता पे वापस लौटे। जी।
ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका युगल पूरी जानकारी के लिए।
और अब कोरबा से अगली बड़ी खबर, जहां कांग्रेस प्रदेश प्रभारी कुमारी शैलजा का दौरा होने जा रहा है। कल कोरबा जिले के दौरे पर रहेंगी कुमारी शैलजा। कांग्रेस पदाधिकारियों से मुलाकात करेंगी। ए आई सी सी के सचिव डॉक्टर चंदन यादव भी वहां पर मौजूद रहने वाले हैं। सिलसिलेवार एक तरफ बीजेपी में मंथन और दूसरी तरफ अब देखिए कांग्रेस की तरफ से भी तैयारियां तेज होती हुई। उनके साथ ए आई सी सी के सचिव डॉक्टर चंदन यादव मौजूद रहने वाले हैं। इधर न्यूज़ एटीन से एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में बीजेपी सांसद और पूर्व क्रिकेटर गौतम गंभीर ने सियासत से लेकर क्रिकेट पर खुलकर जवाब दिए। साथ ही उन्होंने विराट कंट्रोवर्सी और पान मसाला के ऐड करने वाले क्रिकेटर्स पर भी बेबाकी से अपनी राय रखी। इस दौरान उन्होंने क्रिकेट भी खेला। गौतम गंभीर का अमिश देवगन के साथ पूरा इंटरव्यू देखे कल रात आठ बजे।
करो
क्या नाम है आपका? अंकित तिवारी। तो अंकित तिवारी, मैं कमेंटेटर बन जाता हूं।
करो।
तो अंकित तिवारी गौतम गंभीर को बॉल डालने जा रहे हैं।
अब
Let's see what happens. Ankit Tiwari bowling to Gautam Gambhir. What a shot, what a shot and well bowled. Thank you so much, thank you so much. Gambhir साहब आप आए,
अरे मेरी जगह आप कमेंट्री करना, भी वर्ल्ड कप आने वाला है।
ठीक है, चलिए मुझे कोई मौका देगा तो मैं जरूर ट्राई करूंगा।
कुछ नया खरीदना चाहते हैं तो नए अवतार के साथ उतरे मीशो पर जाएं। जी हां, भारत का एकमात्र वास्तविक e commerce market place Meesho नए अवतार में नए सिरे से नए ऑप्शंस के साथ अब मौजूद है, जहां ना भाषा की कोई बंदिश होगी ना ही आपकी पसंद की कोई सीमा।
Hey, guess what? Meesho's got a whole new look. Yep, your very own kick-ass fashion wala Meesho. But also, Dia ka trending purple eyeliner, Venkat ka super lucky carom board, Pihu ka favorite yellow bib, Dad का onion cutter, Asim का स्कूल टाई और जीजू का एक्वेरियम वाला मीशो। सबका मीशो। इंडिया के सारे रंग बिरंगे कलर्स में से कुछ प्यारे रंग चुनकर।
और बुलेटिन में इतना ही, देखते रहिए news eighteen.
Headlines presented by पेट।